आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं रचना बंसल। air india की फ्लाइट में महिला के साथ बदसलूकी करने वाला आरोपी शंकर मिश्रा, जो कि गिरफ्तार कर लिया गया है, बीती शाम ही उसे बेंगलुरु से दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। दिल्ली पुलिस अब एविडेंस इकट्ठा कर रही है, क्योंकि दिल्ली पुलिस ने air india के तीन पायलट्स को बुलाया, दिल्ली पुलिस ने आठ क्रू मेंबर्स को बुलाया है और उन सभी से पूछताछ हुई है, उन सभी से सवाल जवाब हुए हैं। अब जब शंकर मिश्रा की गिरफ्तारी हो गई है, बीती शाम से लेकर आज तक भी उससे भी कई बार सवाल पूछे गए हैं और ये पूछा गया है कि आखिर क्यों उसने महिला के साथ बदसलूकी की, आखिर क्यों आसमान में उड़ती फ्लाइट में उसने महिला के ऊपर टॉयलेट कर दिया, वो क्या सिचुएशन थी। ये सभी सवाल जवाब हो रहे हैं। शंकर मिश्रा से एविडेंस इकट्ठे किए जा रहे हैं, जो चश्मदीद थे उनसे पूछा जा रहा है। air india के अधिकारी भी चूंकि अब सवालों के घेरे में हैं कि आखिर क्यों आरोपी को वहां से जाने दिया गया बिना उसके खिलाफ कोई कार्रवाई किए, दिल्ली पुलिस को क्यों नहीं बताया गया, कोई कंप्लेंट क्यों नहीं की गई, कोई एफ I R क्यों नहीं दर्ज की गई। और अगर आप देखेंगे तो शंकर मिश्रा, जो फोटो सामने आया है, शंकर मिश्रा या फिर उसके फैमिली मेंबर्स देखकर कहीं से कहीं तक अंदाजा नहीं लगता कि इस तरह की घटना इसके जरिए अंजाम दी जा सकती है। ये शंकर मिश्रा की फोटो है जो कि कस्टडी में लेने के बाद शंकर मिश्रा की ये तस्वीर सामने आई है। और अब इस तस्वीर को जो भी देख रहा है, इनफैक्ट ऑफिस में भी लोग बात कर रहे थे कि पढ़ा लिखा समझदार इंसान है, आखिर कैसे शंकर मिश्रा के जरिए इस तरह की बदसलूकी महिला के साथ हुई है। अच्छी खासी company Shankar Mishra Wells Fargo company में काम करता है और इंटरनेशनल कंपनी है। अब कंपनी को भी जब इस बारे में जानकारी लगी है तो कंपनी भी, ने भी नौकरी से निकाल दिया है। शंकर मिश्रा के पिता से जब पुलिस ने पूछताछ की तो शंकर मिश्रा के पिता कह रहे हैं मेरा बेटा बहुत सभ्य है, बहुत समझदार है, वो ऐसा कर नहीं सकता, उस पर गलत इल्जाम लगाए जा रहे हैं। साथ ही पिता ने बचाव में ये भी कहा है कि चूंकि वो दो दिन से जागा हुआ था, कंपनी के सिलसिले से ही काम में गया हुआ था और काम पर गया हुआ था, तो दो दिन से उसे थकान थी, उसकी नींद बहुत ज़्यादा उसकी आंखों में भरी हुई थी। जब वो फ्लाइट में पहुंचा उसने वहां पर ड्रिंक की और अब ऐसा उससे नींद में हो गया, ये उसके पिता ने बचाव में कहा है। हालांकि शंकर मिश्रा ने अपने बचाव में क्या कहा है ये तो दिल्ली पुलिस जानकारी देगी। आज सवाल जवाब के बाद कोर्ट में उसकी पेशी हो रही है, कोर्ट को फैसला करना है शंकर मिश्रा के खिलाफ क्या एक्शन होना चाहिए। हालांकि शंकर मिश्रा ने अब जब, जब ये विवाद गहराया, जब फ्लाइट में ये हरकत की, उसके बाद से ही लगातार लोकेशंस बदलता रहा। पहले दिल्ली पुलिस मुंबई पहुंची, मुंबई पहुंची, घर पर कोई नहीं मिला, सिर्फ एक मेड थी, काम कर रही थी। हालांकि मेड बहुत ज़्यादा जानकारी दे नहीं पाई। फिर खबर आई कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जाकर छिप गया है, वहां भी पुलिस ने जानकारी जुटाने की कोशिश की, लेकिन फाइनली मिला है बेंगलुरु से। बेंगलुरु से अपना मोबाइल बंद कर दिया था ताकि उसे ट्रेस ना किया जा सके, लेकिन जितने सोशल मीडिया अकाउंट हैं वो अलग-अलग सिस्टम के जरिए, लैपटॉप के जरिए या फिर कंप्यूटर के जरिए वो ऑपरेट कर रहा था। अपने अपने परिवार वालों के साथ, रिलेटिव्स के साथ वो संपर्क में था, अपनी खैर खबर दे रहा था, वो पता लगा रहा था कि कैसे उसे पुलिस जगह जगह ढूंढ रही है और उसे कहाँ जाना चाहिए, कैसे छिपना चाहिए। लेकिन छिपना आखिर वो कब तक करता। वहीं सोशल मीडिया अकाउंट जहां से उसने अपना इस्तेमाल किया, उसी आईपी एड्रेस से जानकारी मिली और दिल्ली पुलिस तक पहुंची। फिर दिल्ली पुलिस ने उसी आईपी एड्रेस को ट्रेस करते हुए बेंगलुरु से शंकर मिश्रा की गिरफ्तारी कर ली है। आरोप बड़े हैं, करीब सत्तर साल की महिला जो बता रही हैं कि लड़ाई झगड़ा हुआ और टॉयलेट उसने महिला के ऊपर कर दिया। air india के अधिकारी इसलिए भी सवालों में है कि किसी भी तरह से कोई कॉम्पनसेट नहीं किया गया, कोई रिफंड महिला को नहीं मिला। महिला ने जब ये कहा कि इस सीट पर चूंकि टॉयलेट हो गया है, मेरे सब कपड़े खराब हो गए हैं, इस सीट को प्लीज चेंज कर दीजिए, मुझे किसी दूसरी सीट पर बिठा दीजिए, air india के स्टाफ ने इतना तक उस महिला के लिए नहीं किया और इसीलिए महिला गुस्साई हुई थी। दो दिन तक उसने वेट किया, जब कोई कार्रवाई नहीं हुई, टाटा ग्रुप के अध्यक्ष को उसने शिकायती पत्र लिखा। टाटा ग्रुप के अध्यक्ष को पत्र लिखने के बाद ये पूरा विवाद सामने आया है, वरना मामले को दबाने की कोशिश air india की तरफ से भी की गई थी। अब दिल्ली पुलिस हर तरह से पड़ताल कर रही है, शंकर मिश्रा पर लगे आरोपों को लेकर भी, air india के स्टाफ से भी, पायलट से भी, क्रू मेंबर्स से भी, और साथ ही जो महिला हैं आरोप लगाने वाली उनसे भी दिल्ली पुलिस ने जानकारी इकट्ठा की है। आगे जो भी कार्रवाई शंकर मिश्रा के खिलाफ होगी बताएंगे आप।